Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज हम आपके लिए Bsc पार्ट वन केमिस्ट्री की बात करेंगे, ठीक है, जिसमें हम पढ़ेंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है हमारे पास। कह रहा संकरण को समझाइए, यानी कि एक्सप्लेन Hybridization. संकरण क्या होता है इसको आपको समझाना है, ठीक है। यहाँ हम पढ़ रहे हैं Bsc 1st semester के लिए, ठीक है। Bsc हमारा फर्स्ट ईयर है और सेमेस्टर भी कौन सा हमारा फर्स्ट सेमेस्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं Bsc 1st semester के लिए केमिस्ट्री। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन। कह रहा संकरण को समझाइए, ठीक है, यानी कि संकरण क्या होता है, Hybridization क्या होता है, या आपसे पूछ सकता है नेक्स्ट, अथवा हाइब्रिडीकरण की संकल्पना को संक्षेप में समझाइए, यानी कि हाइब्रिडीकरण जो संकल्पना है, जो कंसेप्ट है, वो आपको बताना है। sp3, sp2 एवं sp संकरणों का वर्णन उचित उदाहरण सहित दीजिए, ठीक है। जैसे मेथेन, एथिलीन और एसिटिलीन। मेथेन में आपका sp3 संकरण होता है और इसमें आपका sp2 संकरण होता है, एसिटिलीन में आपका sp संकरण होता है, ठीक है। कि ऑर्बिटल संरचनाएं बनाइए। तो ये है आपका क्वेश्चन। मोस्टली आपको याद रखना है कि Hybridization पूछ रहा है, ठीक है। ये संकरण क्या होता है उसके एग्जाम्पल, मेथेन का एग्जाम्पल, एथिलीन का और एसिटिलीन का आपका एग्जाम्पल देना है, जिसमें मेथेन के अणु में क्या होती है CH3 और एथिलीन में होता है sp2 और इसमें क्या होता है आपका sp, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन, ज़्यादा समय ना गंवाते हुए। हाइब्रिडीकरण, ठीक है। अब ये जो Hybridization होता है इसमें क्या होता है, समान ऊर्जा, ठीक है। दो, अगर हम बात करें कि जो हमारे ऑर्बिटल होते हैं, ठीक है, परमाणुओं के ऑर्बिटल, चाहे वो हमारा एस ऑर्बिटल हो, चाहे पी ऑर्बिटल हो, चाहे डी ऑर्बिटल हो, ठीक है। तो इनमें इनके जो परमाणु ऑर्बिटल होते हैं ये भिन्न ऊर्जा के भी हो सकते हैं। जैसे हम बात करें हम टू एस की, ये आपका कौन सा हो जाएगा, पी ऑर्बिटल हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी ऊर्जा अलग होगी एस वाले की, और पी वाले की ऊर्जा थोड़ी ज़्यादा होगी। तो ये ऊर्जा कैसी होगी, इनकी भिन्न होगी, ठीक है। अब ये आपस में क्या करेंगे, आपस में अतिव्यापन करके, ठीक है, आपस में मिलके एक समान ऊर्जा का एक नया ऑर्बिटल बनाते हैं, उसी को हम कहते हैं संकरण, ठीक है। समान ऊर्जा का आपस में नया ऑर्बिटल बनाते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, संकरण कहते हैं। और ये क्रिया क्या कहलाती है, इस पूरी प्रक्रिया को हम कहते हैं हाइब्रिडीकरण, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या है तरंग यांत्रिकी, यानी कि वेव मैकेनिक्स। वेव मैकेनिक्स में मतलब किसी भी जो हमारी वेव्स होती हैं या पार्टिकल्स जो मूविंग मूव करते हैं, गति करते हैं, उनकी उनकी पूरी स्टडी करना, ठीक है, यानी कि थ्री डी में उनका पूरा स्टडी करना ही कहलाता है वेव मैकेनिक्स, ठीक है। के सिद्धांत के अनुसार एक ही परमाणु की ऊर्जा में अत्यंत सन्निकट वाले अत्यंत सन्निकट ऊर्जा वाले ऑर्बिटल में योगात्मक ढंग से एक दूसरे के साथ मिलकर ऊर्जाओं को पुनर्वितरण करके उतने ही समान ऊर्जा वाले नए ऑर्बिटल बनाने की प्रवृत्ति होती है। यानी कि सन्निकट सन्निकट ऊर्जा वाले ऑर्बिटलों में, सन्निकट मतलब पास वाले, जैसे हम बात करें एस की, पी की, तो ये एक दूसरे के पास में है, तो यही आपस में क्या करेंगे, एक दूसरे से योगात्मक ढंग से, यानी कि एक दूसरे से जुड़कर क्या करेंगे, ऊर्जाओं का पुनर्वितरण कर देंगे, ठीक है। ऊर्जाओं का पुनर्वितरण मतलब आपस में ऊर्जा एक्सचेंज कर लेंगे। अगर पी की ज़्यादा है एस की कम है तो इनकी ऊर्जा क्या हो जाएगी, मिलने के बाद बराबर हो जाएगी, ठीक है। तो समान ऊर्जा के उतने ही ऑर्बिटल बनाएंगे जितने की पहले हैं। मान लो यहाँ पर एक एस है और ये पी में कितने होंगे आपके, तीन ऑर्बिटल होते हैं, ठीक है। तीन में से अगर आपके दो भाग ले रहे हैं और एक एस का, तो ये हाइब्रिड के बाद कितने बनाएंगे, दो, ठीक है। इसको हम कहेंगे sp और इसको हम कहेंगे sp, ये दोनों sp sp कहलाएंगे। अच्छा, तो यही क्या होती है, समान ऊर्जा के नए ऑर्बिटल बनाने की प्रवृत्ति को हम क्या कहते हैं, संकरण कहते हैं। इस प्रकार बने ऑर्बिटल को हाइब्रिडीकृत ऑर्बिटल कहते हैं। अब ये जो नए ऑर्बिटल हमें मिलेंगे इन्हें हम कहेंगे हाइब्रिडीकृत ऑर्बिटल, ठीक है। और इस घटना को हाइब्रिडीकरण कहते हैं। ये घटना क्या कहलाती है, हाइब्रिडीकरण या संकरण कहलाती है, ओके। तो ये हो गया आपका संकरण, ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट कह रहा है हाइब्रिड हाइब्रिड ऑर्बिटल दिशात्मक होने के कारण प्रबल बंध बनाते हैं। दिशात्मक, ठीक है, मतलब एक दूसरे के सम्मुख होंगे, यानी कि इन दोनों का ओरिएंटेशन का ओरिएंटेशन का ओरिएंटेशन कैसा होगा, एक दूसरे के बिल्कुल सामने होगा, ठीक है, आमने सामने। तो वहां पर जो बंध बनेगा वो कैसा होगा, प्रबल बंध होगा, स्ट्रांग बंध होगा। हाइब्रिड ऑर्बिटल में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों के कारण ये ऑर्बिटल अधिकतम दूरी बनाए रखते हैं। इनमें जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं इसी के कारण ये क्या करते हैं, अधिकतम दूरी बनाए रखते हैं, मतलब एक दूसरे से कुछ गैप में बने रहते हैं, ठीक है, इनके बीच में कुछ ना कुछ गैप होगा, अधिकतम जितना हो सकता है। इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को रिपेल करते हैं। समस्त हाइब्रिड ऑर्बिटल की आकृति समान होती है। जितने भी हमारे हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे उनकी आकृति कैसी होगी, सेम होगी, ठीक है, सभी की। कह रहा है परंतु इनका त्रिविम अथवा स्थानिक विन्यास भिन्न होता है। स्थानिक विन्यास कैसा होगा इनका, भिन्न भिन्न होगा, ठीक। अभी हम नीचे देखेंगे इनका त्रिविम या स्थानिक विन्यास कैसा होता है। कह रहा है हाइब्रिडीकरण में ऑर्बिटल भाग लेते हैं ना कि इलेक्ट्रॉन, इसलिए हाइब्रिडीकरण में रिक्त, अर्धपूरित अथवा पूर्णपूरित भी भाग, पूर्णपूरित ऑर्बिटल भी भाग ले सकते हैं। इसमें इलेक्ट्रॉन भाग नहीं लेते, इसमें केवल कौन भाग लेता है, जो हमारे ऑर्बिटल्स होते हैं वही भाग लेते हैं। तो हम कह सकते हैं कि इसमें चाहे हमारा जो ऑर्बिटल है वो पूरी तरह से खाली हो, चाहे आधा भरा हुआ हो, पूरा भरा हुआ हो, वो सभी इसमें क्या कर सकते हैं, भाग ले सकते हैं। यह तीन प्रकार का होता है। तो पहले हम बात करेंगे sp3 की, ठीक है, sp3 hybridization. तो ये sp3 hybridization क्या होता है?
कह रहा है हाइब्रिडीकरण अथवा चतुष्फलकीय संकरण sp three, या इसी को हम कहते हैं चतुष्फलकीय टेट्राहेड्रल, ठीक है। इसमें कितने बॉन्ड बनते होंगे, चार, sp three hybridization और टेट्राहेड्रल Hybridization. कह रहा है कार्बन परमाणु का मूल अवस्था में निम्न इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। भाई कार्बन परमाणु का इलेक्ट्रॉन परमाणु क्रमांक कितना होता है, छः, तो कितना हो जाएगा इसका one S two, two S two और टू पी आपका ये हो जाएगा टू, तो ये हो जाएगा कार्बन परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक। One S two, one S two और टू एस टू और ये आपका टू पी टू, ये हो गया आपका, ठीक, मूल अवस्था में। टू एस टू, अब टू में देखो, टू पी में देखो कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो, तो पी में कितने बॉक्स होते हैं हमारे, तीन सब ऑर्बिटल होते हैं, ठीक है, जिसे हम कहते हैं पी एक्स, पी वाई और ये पी हमारा क्या हो गया जेड। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो ये एक आपका हो गया एक टू पी एक्स और ये क्या हो गया आपका टू पी वाई, और जेड में क्या है, कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है। ये हमारी कौन सी स्टेट है, ग्राउंड स्टेट, ठीक है। एस में दो इलेक्ट्रॉन हैं आपके ये भरे हुए, ये आपका एस हो गया, ठीक। तो ये आपकी कौन सी स्टेट होगी, ग्राउंड स्टेट हो गई, ठीक है। अब एक्साइटेड स्टेट की अगर हम बात करें, ये वैलेंसी कोश होता है, ठीक, सबसे बाहरी कोश। कह रहा है मीथेन तथा उनके उसके व्युत्पन्नों में कार्बन की चार संयोजकताओं को स्पष्ट करने के लिए हम यह कल्पना करते हैं, यानी कि ये मान लेते हैं कि टू एस ऑर्बिटल में से एक इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर टू पी जेड में चला जाता है, जिससे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न प्रकार हो जाता है। अब भाई जो कार्बन परमाणु है उसकी जो संयोजकता है वो कैसी होती है, चार, मतलब उस पर चार बॉन्ड बनाने की प्रवृत्ति होती है, ठीक है, या हम कह सकते हैं कि टेट्राहेड्रल होती है, ठीक है, चतुष्फलकीय। तो ऐसा मान लेते हैं कि जो एक जो एस टू एस में इलेक्ट्रॉन दो होते हैं, वहां से एक इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाएगा, टू पी के लास्ट वाले सब ऑर्बिटल में चला जाएगा, ठीक है, यानी कि टू पी जेड में चला जाएगा। कहाँ चला जाएगा, टू पी जेड में चला जाएगा एक इलेक्ट्रॉन। अब तीनों जो पी के ऑर्बिटल थे उन तीनों में एक एक इलेक्ट्रॉन हो गया आपका, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, और ये आपका एक कौन सा हो गया एस। अभी ये आपस में मिल जाएंगे सभी तीनों, ठीक है। तो क्या हो जाएगा two S one, two P X one, two P Y one, two P Z one. ये हो गई आपकी उत्तेजित अवस्था। उत्तेजित अवस्था में ये टू एस में से इलेक्ट्रॉन एक कहाँ पहुँच गया, टू पी जेड में। कहाँ पहुँच गया, टू पी जेड में। ये मान लिया जाता है कि कार्बन की जो बैलेंस होती है वो कितनी होती है, चार होती है। तो पी ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन थे हमारे, सॉरी दो इलेक्ट्रॉन थे, जिसमें से एक इलेक्ट्रॉन उत्तेजित अवस्था में कहाँ चला जाएगा, टू एस में से टू पी जेड में चला जाएगा। और अब हमारे पास कितने बॉक्स मिल जाएंगे, एक हमें एस का मिल जाएगा और तीन हमें किसके मिल जाएंगे, पी के। इनकी ऊर्जा कैसी होगी, समान होगी, इसलिए ये सभी क्या कहलाएंगे, टू वाले, ठीक है, two S, two P, two P Y, two P Z.
ये हमारी हो गई उत्तेजित अवस्था, ठीक है, ये बाहरी कोश है, वैलेंसी सेल। नेक्स्ट कह रहा है उत्तेजित कार्बन परमाणु में द्वितीय ऊर्जा स्तर में चार आधे भरे हुए अर्थात एक इलेक्ट्रॉन मुक्त ऑर्बिटल होता है। तो इसमें क्या होते हैं, जो उत्तेजित अवस्था होती है उसमें हमारी, यानी या हम कह सकते हैं कि द्वितीय ऊर्जा स्तर में चार आधे भरे हुए, ये सभी हमारे कैसे हैं, चार आधे भरे हुए, चार ऑर्बिटल हैं, सब ऑर्बिटल हैं हमारे पास, लेकिन चारों कैसे हैं, आधे, मतलब सब में कितना इलेक्ट्रॉन है, एक एक इलेक्ट्रॉन, आते कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन, तो ये चारों कैसे हैं, आधे भरे हुए, अर्थात एक इलेक्ट्रॉन युक्त ऑर्बिटल होते हैं, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है, जिनमें से टू एस ऑर्बिटल तथा तीन टू पी ऑर्बिटल होते हैं। एक टू एस का होता है, तीन कितने होते हैं, पी के ऑर्बिटल होते हैं। मीथेन अणु बनाने में Hybridization यानी कि संकरण की सहायता से एक टू एस ऑर्बिटल तथा तीन टू पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर समान ऊर्जा तथा समान आकृति वाले चार नए sp थ्री हाइब्रिडीकृत ऑर्बिटल बनाते हैं, जिनमें एक दूसरे के मध्य एक सौ नौ पॉइंट अट्ठाईस मिनट का कोण होता है, ठीक है, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट का कोण होता है। अब ये आपस में एक दूसरे से क्या कर लिए, आपस में एक दूसरे से मिलके इन्होंने समान ऊर्जा वाले sp थ्री ऑर्बिटल बना लिए। कितने बना लिए, sp थ्री, ठीक है, sp थ्री, यानी एक एस का होगा और तीन किसके होंगे, पी के होंगे। लेकिन ये नहीं पता है इसमें कौन सा एस का होगा कौन सा पी का होगा, इसलिए इनको क्या कहते हैं, sp थ्री, ठीक है, एक एस का है, तीन किसके हमारे, पी के हैं, ठीक है। चलिए sp थ्री संकरण की अगर हम बात करें, हाइब्रिड अवस्था, जैसे कार्बन की अगर हम बात करें, ये फर्स्ट कोर्स है, इसको छोड़ दो, ठीक है। ये टू की अगर हम बात करें टू, तो टू में कितना था हमारा, टू में हमारा एक इलेक्ट्रॉन था, और पी में हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन थे, दो इलेक्ट्रॉन थे, ठीक है, सॉरी, और यहाँ दो इलेक्ट्रॉन पहले थे। ये हमारे ग्राउंड स्टेट की बात है। तो एक्साइटेड स्टेट में क्या हुआ था, यानी कि ये एस से निकल कर, एस से निकल कर एक कहाँ पहुँच गया था, टू पी में पहुँच गया था। तभी हमें क्या मिल गया था, ये मिल गया था हमें two S one, two P Y one, two P two P X one, two P Y one और टू पी जेड वन। तो ये हमें चार नए समान ऊर्जा के ऑर्बिटल मिल गए थे, ठीक। तो ये देखो जब चार बन गए हमारे पास तो उसमें क्या है, एक एस का होगा और तीन पी के होंगे, पी एक्स, पी वाई और पी जेड, एक्स वाई और जेड। तो लेकिन ये पता नहीं है कि कौन सा पी का है, कौन सा एक्स का है, कौन सा जेड का है, इसलिए क्या कर देते हैं इसको sp थ्री ऐसा कंबाइन। तो ये sp थ्री हमें कितने मिलेंगे, चार है भाई, एक दो तीन चार, चार थे तो चारों अलग अलग लिखे जाएंगे। Two S P three one, ये वन क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और two S P three one ये भी एक electron, two S P three one, two S P three one. तो ये कितने मिल गए हमें, चार समान ऊर्जा के नए ऑर्बिटल मिल गए, ठीक है। Two S P थ्री, यानी कि ये दूसरे का कोष है, ठीक है, दूसरे के तो सभी कोष हैं, लेकिन एक एस और पी थ्री, इसमें क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है, इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन है आपका, इसमें भी एक और इसमें भी एक, तो चार इलेक्ट्रॉन हो गए। तो ये हमें चार समान ऊर्जा के नए ऑर्बिटल मिल गए। तो इसी को हम क्या कहते हैं, संकरण। तो हम कह सकते हैं कि जो मीथेन का संकरण होता है वो कितना होता है, sp थ्री, यानी कि एक एस और तीन पी ऑर्बिटल इसमें मिले रहते हैं। कह रहा है अग्र प्रकार के हाइब्रिडीकरण, हाइब्रिडीकरण को sp थ्री या समचतुष्फलकीय हाइब्रिडीकरण संकरण कहते हैं। ये जो आपको मिल रहा है नीचे जो दिख रहा है ये कैसा होगा, sp थ्री या समचतुष्फलकीय। अब ये बात करें पी एक्स ऑर्बिटल की, ये आपका पी एक्स ऑर्बिटल है, ठीक है। तो इसको मान लो एक्स और ये आपकी वाई एक्सिस है, ये क्या है, जेड। तो ये जो एक्स ऑर्बिटल है हमारा, ठीक है, कौन सा एक्स ऑर्बिटल है, और ये कौन सा आपका वाई ऑर्बिटल हो जाएगा, ठीक है, टू पी का, और ये आपका टू पी का जेड ऑर्बिटल हो जाएगा, जेड वाई एक्स, और ये आपका टू एस ऑर्बिटल है। एस हमारा कैसा होता है, स्फेरिकल होता है, ओके। तो ये हो गया आपके ऑर्बिटल। अब देखो आपस में अतिव्यापन कौन कर रहे थे, आपस में हमारे अतिव्यापन कौन कर रहे थे, एक हमारा टू एस का था और, और दो क्या थे हमारे, टू पी एक्स और टू पी वाई और एक टू पी जेड का मिल गया था, जिसको इलेक्ट्रॉन किसने दिया था, टू एस वाले ने दिया था, ठीक है। अब ये सभी क्या करेंगे, आपस में अतिव्यापन कर लेंगे। अतिव्यापन करने के बाद जो फाइनल स्ट्रक्चर होगा वो हमें इस तरह से मिलेगा, ठीक है, एक दो तीन चार, ये चार, इनके आगे ये चार आपको मिल जाएंगे ऑर्बिटल, ठीक है, S P S P S P, तो ये आपके क्या हो जाएंगे sp थ्री, यानी कि एक एस का और पी के तीन ऑर्बिटल, तो कितने बन जाएंगे टोटल, चार बन जाएंगे। और इनके बीच में ऑर्बिटल के बीच में आपका एंगल कितना होगा, 109 डिग्री और 28 मिनट का, ठीक है। तो ये भी आपका सेम यही है, ये मीथेन का अणु है, ठीक। नेक्स्ट कह रहा है मीथेन अणु की ऑर्बिटल संरचना। अब हम बात करेंगे इसकी ऑर्बिटल संरचना किस प्रकार से होती है, किस तरह से एस और पी ऑर्बिटल आपस में अतिव्यापन करते हैं, तो वहाँ पर कौन कौन से बॉन्ड बनते हैं और एंगल उनके बीच में क्या होता है। चलिए इसको हम देखते हैं। कह रहा है कार्बन परमाणु के चार sp थ्री हाइब्रिडीकृत ऑर्बिटल समचतुष्फलक के चारों किनारों पर दिष्ट हो दिष्ट रहते हैं, दिष्ट मतलब लगे रहते हैं, ठीक है, उपस्थित रहते हैं। प्रत्येक sp थ्री ऑर्बिटल हाइड्रोजन के s ऑर्बिटल से अतिव्यापन करके, यानी कि जो sp थ्री ऑर्बिटल होते हैं वो हाइड्रोजन के s ऑर्बिटल से अतिव्यापन करके क्या बनाते हैं, sp थ्री एस ऑर्बिटल बनाते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, सिग्मा बंध कहते हैं, ठीक है। एक क्या होगा आपका sp थ्री, क्या होगा sp थ्री, दूसरा हाइड्रोजन का होगा आपका एस, ठीक है। तो ये जो क्या बना लेंगे, ये आपस में मिल जाएंगे, अतिव्यापन कर लेंगे, और यहाँ पे जो बॉन्ड बनेगा वो कैसा होगा हमारा, सिग्मा बॉन्ड होगा। मीथेन में चार सिग्मा बंध होते हैं। मीथेन की ऑर्बिटल संरचना कुछ इस प्रकार है। देखो ये आपका कार्बन परमाणु है, ठीक है, ये आपका कार्बन परमाणु है, तो उसके ये चारों आपको ऑर्बिटल दिखाई दे रहे हैं।
ये sp3 sp3 वाले, ठीक है, ये नए ऑर्बिटल जो बने वो आपको दिखाई दे रहा है। अब देखो इसमें होता क्या है, चार sp ऑर्बिटल हैं और चारों के पास हमने देखा कि एक एक इलेक्ट्रॉन की सबके पास क्या है, कमी है। अब देखो इसमें ये बॉन्ड कब बनेगा, ये बॉन्ड जब ही बनेगा जब इसमें एक एक इलेक्ट्रॉन और आ जाएगा, ठीक है, एक एक इलेक्ट्रॉन जब इसमें और आ जाएगा तभी हम कह सकते हैं कि बॉन्ड फॉर्मेशन हो सकता है, वरना बॉन्ड फॉर्मेशन एक इलेक्ट्रॉन से नहीं होता, कितने से होता है, चार। तो यहाँ पर ये देखो जो नया इलेक्ट्रॉन आएगा, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ये जो नया इलेक्ट्रॉन आएगा ये कौन देगा, ये कोई अन्य परमाणु देगा, जैसे हाइड्रोजन हो गया, ठीक है, या कोई दूसरा परमाणु। तो यहाँ पर हमने क्या मान लिया, हाइड्रोजन मान लिया, ठीक है, हाइड्रोजन इजीली अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। तो ये हाइड्रोजन आएगा और p orbital sp3 orbital के साथ में क्या करेगा, ओवरलैपिंग कर लेगा और यहाँ पर ये बॉन्ड बन जाएगा। ये बॉन्ड कौन सा होगा आपका, सिग्मा बॉन्ड। क्या होगा, सिग्मा बॉन्ड का यहाँ पर फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। ये s ऑर्बिटल है किसका, हाइड्रोजन का, तो ये sp3 और ये s क्या हो जाएगा, sp3s, ये s s हाइड्रोजन का, ये sp3 है आपका किसका, कार्बन का, ठीक है, उत्तेजित अवस्था में। तो यहाँ पर सिग्मा बॉन्ड और यहाँ पर भी सिग्मा बॉन्ड बनेगा, ये भी सिग्मा बॉन्ड बनेगा आपका, ये भी, तो चार सिग्मा बॉन्ड बन जाएंगे। कितने बन जाएंगे, चार सिग्मा बॉन्ड बन जाएंगे, ठीक है। ये पूरी इसकी स्ट्रक्चर दे रखी है। ये हाइड्रोजन है, ये कार्बन है, एक हाइड्रोजन और ये ये जो कार्बन होता है, ठीक है, जो डार्क लाइन होती है वो सीधे हमारी तरफ होती है, यानी कि फ्रंट पे बिल्कुल हमारी तरफ होगी। और ये जो लाइन डॉटेड लाइन होती है ये कहाँ होती है, बिल्कुल बैक साइड में होती है। और ये जो दो लाइनें आपको दिखाई दे रही हैं ये वाली, ये कुछ इस तरह से दिष्ट रहती हैं, ठीक है, एक इधर को रहेगी और एक इधर, इन दोनों के बीच में मतलब एंगल कितना होगा, one hundred and nine, one hundred and nine degree अट्ठाईस मिनट का, ठीक। तो ये आपका इस तरह से हम बता सकते हैं कि सी एच फोर की संरचना हो गई, ठीक है। दूसरा आपको दे रखा है sp2 हाइब्रिडीकरण अथवा त्रिकोणीय हाइब्रिडीकरण। जो sp2 होता है वो कैसा होता है हमारा, वो होता है हमारा ट्राइगोनल। कैसा होगा, ट्राइगोनल sp2, ठीक है, sp2 ट्राइगोनल। तो इसमें हम बात करते हैं sp2 में क्या होगा आपका, इसमें एक s का ऑर्बिटल होगा और दो किसके ऑर्बिटल होंगे, p के ऑर्बिटल होंगे, ठीक है। एक s का ऑर्बिटल, दो p के ऑर्बिटल, तभी मिलके बने बना लेंगे आपस में ये sp2 ऑर्बिटल। कह रहा है इस प्रकार के संकरण में एक s और दो p ऑर्बिटल, दो p परमाणु ऑर्बिटल जिन्हें जो pz और py हो सकता है, ठीक है, परस्पर मिलकर अपनी समान ऊर्जाओं का पुनर् सॉरी अपनी ऊर्जाओं का पुनर्वितरण करके तीन समतुल्य sp3 ऑर्बिटल का निर्माण करते हैं जो समतलीय होते हैं। कैसे होते हैं, समतलीय मतलब प्लेन में लगे रहेंगे। और एक दूसरे के साथ में एंगल कितने का होता है, 130 का, यानी कि 120 का, यानी कि एक दूसरे से कितने रहेंगे, 130 का कोण बनाते हैं। इस संकरण को त्रिकोणीय संकरण यानी कि ट्राइगोनल Hybridization भी कहते हैं, जैसा कि आगे देख पा रहे हैं। तो इस ये जो sp2 होता है इसमें क्या होता है, एक s का ऑर्बिटल होगा और दो कैसे होंगे, p ऑर्बिटल होंगे, जो आपस में मिलकर समान ऊर्जा के तीन sp3 ऑर्बिटल, तीन sp2 ऑर्बिटल का निर्माण करेंगे, ठीक है।
और जो कैसे होंगे, प्लेन में होंगे, और उनके बीच में एंगल कितना होगा, 120 डिग्री का एंगल होगा। तो चलिए हम देखते हैं, मान लो ये हमारे पास कोई परमाणु है, ठीक है, one S two S one two P Z one two P Y one two P X one. तो पहले यहाँ पर ये जो फर्स्ट कोष है, ठीक है, ये तो अपना कंप्लीट है। सेकंड कोष की अगर हम बात करें तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन रहे होंगे, तो उस केस में इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं रहा होगा, ठीक है। अब इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया तो इसके पास एक इलेक्ट्रॉन रह गया इसके पास, और पी के पास भी एक इलेक्ट्रॉन आ गया। तो ये क्या दर्शाता है, sp2 संकरण को, ठीक है। तो इसका संकरण किस तरह से लिखा जाएगा, यानी कि जो S है और P है ये चारों में कॉमन रहेगा, तो क्या हो जाएगा sp2 one और sp2 one, sp2 one, sp2 X one, ये आपका हो गया sp2 one, sp2 one, sp2 X one, ठीक है। तो sp2 X one, sorry two P X one, यहाँ पर क्या है टू पी एक्स वन, ठीक है। अगर ये चार हो जाएंगे तो आपका sp3 बन जाएगा, ठीक है। क्या है, sp3 है, sp2 है, यानी कि एक एस का ऑर्बिटल है और दो आपके पी के ऑर्बिटल है। तो हम क्या पढ़ रहे हैं, sp2 पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो sp2 में क्या माना है कि जो हमारे ये एक्स वाई और जेड ये दो बॉन्ड बना रहे हैं, ठीक है, और ये एक्स क्या है, ये बॉन्ड बनाने में भाग नहीं ले रहा है, ठीक है। तो दो बनाएंगे जेड और वाई, ठीक है, जेड और वाई यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन कर रहे हैं, और ये जो आपका एक्स है ये बॉन्ड नहीं बना रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो, ये आपका एस का हो जाएगा, ये किसका हो जाएगा, टू पी जेड का हो जाएगा, और ये आपका वाई का हो जाएगा, एंड ये आपका जेड का बच गया। तो ये क्या करेंगे, आपस में अतिव्यापन कर जाएंगे, ठीक है। ये two P Z, two P Y और एक्स, ये आपस में क्या कर जाएंगे, अतिव्यापन कर जाएंगे। किस तरह से करेंगे देखो, ये एक आपका एक्स एक्सिस हो जाएगी, एक आपकी वाई हो जाएगी, और एक क्या हो जाएगी, जेड। तो वैसे हमारे पास केवल टू है ना, टू पी जेड और टू पी वाई, और एक क्या है हमारे पास, टू एस है। तो इसमें दो हमारे पास पी के ऑर्बिटल होंगे और एक किसका होगा हमारे पास, एस का ऑर्बिटल होगा, ठीक है। दो पी के और एक एस का ऑर्बिटल होगा। ये देख रहे हो लार्ज लोब, स्मॉल लोब, ये आपको दिखाई दे रहा है इस तरह से, ये बड़ा बड़ा आकार है, ठीक है। जैसे ये देख पा रहे हो इसमें, सॉरी, ये तो इसमें एक बड़ा लोब होता है, एक छोटा लोब होता है। तो ये आपको छोटे छोटे लोब दिखाई देते होंगे तीन, देखो प्रत्येक का एक छोटा लोब भी होता है साथ ही साथ।
तो ये इन दोनों के बीच में क्या है, ये sp ऑर्बिटल है हमारा, ये भी कैसा है sp ऑर्बिटल, और ये भी कैसा है हमारा sp ऑर्बिटल, और इन दोनों के इन दोनों के बीच में एंगल कितना है 120 डिग्री का, ठीक है। और ये आपका कैसा रह जाएगा, खाली रह जाएगा। अगर कोई दूसरा भी होता है इसके साथ में, ठीक है, एक जेड वाला और बचा होता तो ये आपस में अतिव्यापन कर लेता है, ओवरलैप, और क्या बनाता है ये पाई बॉन्ड का निर्माण कर देता, ठीक है। तो ये आपका हो गया sp टू फॉर्मेशन, ठीक है, जहां पर आपको क्या मिलेगा, एक एस ऑर्बिटल मिलेगा और दो आपको क्या मिलेंगे, पी ऑर्बिटल मिलेंगे। तो ये आपस में मिलकर क्या बना लेंगे, sp थ्री समान ऊर्जा के ऑर्बिटल बना लेंगे। कह रहा है इसमें तीसरा संकरित पी ऑर्बिटल, यानी कि जो अभी इधर खाली पड़ा हुआ था आपके पास orbital two S P two hybrid orbital के लंबवत रहता है, यानी कि उनके लंबवत रहेगा, ठीक है, मगर भाग नहीं लेगा। कह रहा है पी ऑर्बिटल का एक लोब तीनों sp टू ऑर्बिटल के तल के ऊपर तथा दूसरा लोब नीचे लंबवत रहता है, जैसा कि ऊपर चित्र में दिखाया गया है। ये ये सामने देख लो, तीनों क्या करेंगे, ऊपर रहेंगे, और एक क्या रहेगा, एक क्या रहेगा तथा ऊपर, और दूसरा लोब कहाँ रहेगा, तल में नीचे की ओर, ऊपर और उसके बाद नीचे की ओर, ठीक है। जैसे ये जो छोटे छोटे दिखाई दे रहे हैं ये नीचे की ओर है, ये आपके पास बड़े बड़े ऊपर की ओर है, ठीक है। तो ये हो गया आपका sp टू संकरण। हम बात करते हैं एथिलीन, किसकी, एथिलीन अणु की ऑर्बिटल संरचना। अभी हमने पढ़ा था सी एच फोर की, सी एच फोर की संरचना। एथिलीन में क्या होता है भाई, ये भी sp टू का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो एथिलीन अणु बनने में sp टू हाइब्रिडीकृत के दो कार्बन परमाणु प्रयुक्त होते हैं। दो कार्बन परमाणु होंगे, उसका संकरण क्या होगा, sp टू। प्रत्येक sp टू हाइब्रिडीकृत कार्बन परमाणु का एक sp टू ऑर्बिटल दूसरे कार्बन परमाणु के sp टू ऑर्बिटल के साथ में अतिव्यापन करके क्या करता है, सहबंध बनाता है, ठीक है, जिसे हम सिग्मा बंध कहते हैं। दोनों sp टू ऑर्बिटल कार्बन परमाणु के असंकरित टू पी जेड, ये संकरण में भाग नहीं लेगा, इसलिए कहते हैं असंकरित, ठीक है। ऑर्बिटल पार्श्ववर्ती अतिव्यापन, साइडवाइज अतिव्यापन, जैसे हमने उस दिन पढ़ा था इस तरह से, इसको कहते हैं पार्श्ववर्ती, ये यहाँ से अतिव्यापन करेगा। पार्श्वव्यापी अतिव्यापन द्वारा पाई बंध बनाते हैं। यानी कि कहने का मतलब ये है कि इसमें जो sp ऑर्बिटल होंगे वो क्या करेंगे, दो जो दो हमारे पास sp, sp two, sp two orbital होंगे वो तो आपस में वो तो आपस में मिल जाएंगे, ठीक है, और क्या बना लेंगे, ये सिग्मा बंड बना लेंगे। लेकिन जो बचे हुए हमारे पास होंगे Z two P Z orbital, यानी कि जो असंकरित होंगे, संकरण में भाग नहीं लेते वो क्या करेंगे, आपस में ऊपर से वो साइड वाइज ओवरलैप कर जाएंगे, साइड वाइज ओवरलैप कर जाएंगे तो ये पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पाई और सिग्मा दोनों बॉन्ड बनेंगे। अब देखो ये तो आ, कुछ नहीं, फालतू की बातें लिखी हैं, ठीक है, आपको ये नहीं लिखना है यहाँ से।
ये देखो कह रहा है प्रत्येक कार्बन के शेष दो sp2 ऑर्बिटल हाइड्रोज हाइड्रोजन परमाणुओं के साथ सिग्मा बंध बनाते हैं। अब चार ऑर्बिटल थे जिसमें से क्या कर लिया, सामने सामने वाले ने क्या करा भाई, सामने सामने वाले ने मिलकर सिग्मा बॉन्ड बना लिया, और जो जेड वाले बचे थे ये आपस में ओवरलैप कर गए, और जो दो और बचे थे ये क्या कर गए, हाइड्रोजन के साथ में सिग्मा बॉन्ड का निर्माण करेंगे, ठीक है। सिग्मा बंध का सिग्मा बंध बनाते हैं। कह रहा है इस प्रकार एथिलीन अणु के दोनों कार्बन परमाणुओं के बीच में द्विबंध द्विबंधों में एक सिग्मा बंध तथा दूसरा कैसा होता है, पाई बंध, जिसकी ऑर्बिटल संरचना अग्र प्रकार है। अब देखो ये हमारे पास कोई कार्बन का परमाणु है, ठीक है, जिसमें कि चार ऑर्बिटल हैं, चार ऑर्बिटल हैं। कौन कौन से ऑर्बिटल हैं, sp2 और sp2, कुछ इस तरह से sp2 sp2 कितने हैं, एक आपका ये है sp2, एक आपका ये है, एक ये है, एक ये है, तो कितने हो गए, एक कार्बन पे आप एक कार्बन पे आपको दो sp2 देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो एक कार्बन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होगा, ये ये क्या होगा sp2, यानी कि इसमें एक s का ऑर्बिटल मिला होगा और दो किसके मिले होंगे, p के ऑर्बिटल मिले होंगे, ठीक है। ऐसे दूसरे कार्बन में भी सेम यही कहानी होगी, इसमें भी एक आपका s का मिला होगा और दूसरा आपका किसका मिला होगा, p का मिला होगा, ठीक है। लेकिन इन सब के पास इलेक्ट्रॉन एक एक होगा, कितना इलेक्ट्रॉन होगा, एक एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन एक एक। दूसरे कार्बन में भी सेम कंडीशन, एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन। अब ये आपस में रिएक्ट करेंगे, ठीक है, ओवरलैप करेंगे। तो देखो ये जो पी ऑर्बिटल है, ठीक है, sp sp2, ये कार्बन है, इस कार्बन के पास देखो ये पी जेड ऑर्बिटल है हमारा, ये पी जेड हो गया, और ये हमारा क्या है, ये हमारा है sp2, ठीक है, जो संकरण में भाग ले रहा है, ये कैसा है और ये भी कैसा हमारा sp2। तो देखो ये जो हमारा sp2 और ये sp2, और इस वाले कार्बन की बात करें तो ये पी जेड हो गया आपका, ये पी जेड हो गया, ये sp2 आपस में संकरित कर जाएंगे, ठीक है। इस वाले कार्बन का इस वाले कार्बन के साथ में sp2 आपस में क्या कर जाएगा, संकरित कर जाएगा, तो क्या बन जाएगा sp2 sp2। यहाँ पर क्या बनेगा आपका, ये बन जाएगा आपका सिग्मा बॉन्ड, क्या बन जाएगा, सिग्मा बॉन्ड। अब ये कार्बन के देखो ये एक और बचा हुआ है sp2 वाला, ठीक है। अब ये sp2 वाला क्या करेगा, हाइड्रोजन के सिग्मा, हाइड्रोजन के s ऑर्बिटल के साथ में ओवरलैप कर जाएगा, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा आपका, सिग्मा बॉन्ड बन जाएगा। ठीक, यहाँ पर भी ये दूसरा लोब बचा हुआ है, ये भी हाइड्रोजन के साथ में क्या कर जाएगा, ओवरलैप कर जाएगा, तो यहाँ पर भी क्या बन जाएगा आपका, सिग्मा बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है।
इसी तरह से यहाँ पर भी हाइड्रोजन का परमाणु है, एस ऑर्बिटल क्या करेगा, इसके पी ऑर्बिटल के साथ में अतिव्यापन कर जाएगा और क्या बना लेगा, यहाँ पर भी एक सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि अब देखो ये जो हमारे पास P Z over P Z जो हमारे पास पी जेड ऑर्बिटल है, ये खाली पड़ा हुआ है, ये दोनों कार्बन के पास एक एक पी जेड ऑर्बिटल बचा हुआ है। ये क्या करेंगे, जब पास जाएंगे तो ये आपस में ओवरलैप कर जाएंगे, ठीक है, आपस में साइड वाइज ओवरलैप कर जाएंगे। कैसा, साइड वाइज, यानी कि पार्श्वीय ओवरलैप कर जाएंगे और आधा बॉन्ड आपका पाई बॉन्ड यहाँ से बन जाएगा, आधा पाई बॉन्ड आपका यहाँ से बन जाएगा, तो ये एक पाई बॉन्ड बन जाएगा और एक बीच में ये आपका सिग्मा बॉन्ड बन जाएगा। तो इनके बीच में कुल मिलाकर कितने बॉन्ड बनेंगे, दो बॉन्ड बन जाएंगे, एक सिग्मा और एक पाई। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये हमारी क्या है, एथिलीन अणु की संरचना है। एथिलीन अणु बनने के निम्न प्रकार से भी हम इसको क्या कर सकते हैं, दर्शा सकते हैं, ठीक है। कार्बन कार्बन, ये जेड ऑर्बिटल और ये जेड ऑर्बिटल आपस में अतिव्यापन कर जाएंगे, ठीक है, साइड वाइज, तो पाई बॉन्ड का सॉरी पाई बॉन्ड का निर्माण हो जाएगा। ये P S P two S P two अतिव्यापन कर गए तो सिग्मा बॉन्ड बन गया, एक हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन, ये तीसरा, ये चौथा हाइड्रोजन, जो बचे हुए पी ऑर्बिटल के साथ में एस ऑर्बिट हाइड्रोजन का एस ऑर्बिटल अतिव्यापन करके बॉन्ड बना लेता है। तो यहाँ पर देखो एक सिग्मा बॉन्ड, दो सिग्मा बॉन्ड, तीन सिग्मा बॉन्ड, चार सिग्मा बॉन्ड और एक आपका इसमें बन जाएगा। तो यहाँ पर आपके पांच सिग्मा बॉन्ड देखने को मिल जाएंगे और एक आपको पाई बॉन्ड देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ऐसे ही ये दे रखा है, यानी कि ये ऊपर जो बनेगा वो क्या होगा, half of the pi bond, ठीक है, ऐसे ही हो जाएगा the other half half of pi bond, ठीक। तो ये आधा आधा मिलके क्या बना लेगा, एक पाई बॉन्ड का निर्माण कर लेगा। ये आपका सिग्मा बॉन्ड पहले से ही है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिग्मा और पाई बॉन्ड का निर्माण हो जाएगा, ठीक जी। आपको दे रखा है पाई बॉन्ड और एक सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा, ये सिग्मा, ये सिग्मा, ये सिग्मा, तो ये हो गया आपका sp2 का संकरण है, ठीक है। संकरण कैसे निकालते हैं ये मैं आपको एक ट्रिक बता दूंगा। सभी जो भी हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, जो भी हाइड्रोकार्बन है आप उनकी बहुत ही आसानी से संकरण को ज्ञात कर सकते हो। कितना भी बड़ा मॉलिक्यूल हो आपके पास हाइड्रोकार्बन का, सब आप बहुत ही ईजी से उसको बता दोगे, ठीक है। अभी मैं बता दूंगा उसकी ट्रिक, ठीक है, इस वीडियो के अंत में। ये आपको नहीं पढ़ना है, बस यहाँ तक आपको बना देना है, ठीक है, आपका काम खत्म हो जाएगा पूरा। कह रहा है sp2 हाइब्रिडीकरण या विकर्ण हाइब्रिडीकरण, sp2 sp hybridization और डायगोनल Hybridization, ठीक है, विकर्ण डायगोनल। तो इसकी अगर हम बात करें sp2 hybridization की, तो इसमें क्या होगा, इसमें ये होगा जो कार्बन है उसके बीच में कितना बॉन्ड पाया जाएगा, तीन बॉन्ड, सही, कितना बॉन्ड पाया जाएगा, तीन बॉन्ड पाया जाएगा। तो वहां पर क्या बनेगा हमारा sp2 hybridization बनेगा, ठीक है। तो इसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो कह रहा है इसके अंतर्गत उत्तेजित कार्बन परमाणु का एक टू एस ऑर्बिटल और दूसरा टू पी ऑर्बिटल आपस में मिश्रित होकर दो समतुल्य समतुल्य समरेखीय ऑर्बिटल बनाता है। एक क्या होगा हमारा टू एस का ऑर्बिटल, दूसरा कैसा होगा हमारा टू पी और टू पी ऑर्बिटल, ठीक है, जो आपस में मिलकर क्या करेंगे, समतुल्य समरेखीय ऑर्बिटल बनाते हैं और शेष दो पी यानी कि टू पी बच जाएंगे। कितने होते हैं, तीन होते हैं ना पी में, तो एक पी भाग ले लेगा तो कितने बचेंगे, दो पी ऑर्बिटल विहाइड्रीकृत यानी कि असंकरित ऑर्बिटल रह जाते हैं इसमें। इसे sp या विकर्ण हाइब्रिडीकरण भी कहते हैं, इसे विकर्ण हाइब्रिडीकरण के नाम से भी जानते हैं, किसको भी, sp संकरण को, ठीक है, ये ध्यान रखना। दोनों sp ऑर्बिटल एक सीधी रेखा में होते हैं। कैसे रेखा में होंगे, सीधी रेखा में होंगे, ठीक है। तथा इनके बीच में एंगल कितना होगा, 180 का, कितना होगा, 180 डिग्री का। दोनों असंकरित पी एक्स और पी पी वाई और P Z orbital S P orbital के साथ में समकोण बनाते हैं। जो असंकरित ऑर्बिटल रह जाएंगे हमारे पी वाई और पी जेड, वो क्या कर जाएंगे, वो sp ऑर्बिटल के साथ में क्या बना लेंगे, समकोण बना लेंगे, ठीक। कह रहा संकरण के बाद प्रत्येक कार्बन परमाणु पर दो असंकरित orbital P X Y, P Z one, P Y Y one और पी एक्स वन शेष रह जाते हैं, ये दोनों बच जाते हैं, ठीक है, संकरण के बाद भी, जो आपस में जो आपस में तथा संकर sp ऑर्बिटल के साथ में लंबवत रूप में लगे रहते हैं, ठीक है, जैसे कि ये आपको लगे हुए दिखाई दे रहे हैं। ये आपका हो जाएगा टू एस, ये आपका क्या हो जाएगा टू पी जेड। तो टू पी जेड क्या होता है, बॉन्ड बनाने में पहले भाग ले जाता है, ठीक है। इनने क्या मान लिया, जेड वाला भाग भाग ले रहा है, ठीक है भाई। एस से इलेक्ट्रॉन जाएगा कहाँ पहुंच जाएगा, जेड वाले ऑर्बिटल में पहुंच जाएगा। जो क्या करेंगे, ये दोनों मिलके क्या बना लेंगे, एक नया नई ऊर्जा का आपके पास क्या बन जाएगा, sp ऑर्बिटल बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए किस तरह से इसको बनाते हैं sp hybridization. तो इसमें क्या होता है, देखो दोनों कैसे होते हैं, रेखीय प्लेन यानी कि रेखीय होते हैं, ठीक है, एक बिल्कुल रेख रेखा में रहेंगे, सीधे रहेंगे, जिनके बीच में एंगल कितना है, 180 डिग्री का है। ये फर्स्ट आपका sp ऑर्बिटल है, ये कैसा है आपका दूसरा sp ऑर्बिटल, ठीक। ये ये है इसका दूसरा लोब यहाँ तक है, ये छोटा वाला, और इधर का ये है इसका लोब यहाँ तक है, ये छोटा वाला, ठीक। तो ये आपके कुछ इस तरह से हो जाएंगे, ये बड़ा रहता है, इसका छोटा लोब यहाँ दिखाई देगा, और इसकी अगर हम बात करें दूसरे वाले की तो ये कुछ इस तरह से रहेगा और इसका दूसरा छोटा लोब आपको यहाँ दिखाई देगा, ठीक है। ये हो गया, इसको देखो इस तरह से लगा लिया। ये जो हमारा sp sp है ये कुछ इस तरह से रह जाएगा। बकाया जो बचे हुए हैं ये कैसे रहेंगे, इनके समकोण में रहेंगे, ठीक है। ये आपका पी वाई रहेगा, ये आपका पी जेड रहेगा समकोण में। तो यहाँ से बन जाएगा। देखिए एसिटिलीन अणु का हम निर्माण करते हैं, एसिटिलीन अणु की ऑर्बिटल संरचना। तो एसिटिलीन यानी कि कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है, इसी को हम कहते हैं एसिटिलीन, और दो कार्बन रहते हैं इसमें। तो इसकी हम संरचना पढ़ेंगे। इसी में आपका हमारा कौन सा होता है, इसी में हमारा होता है sp संकरण, ठीक।
तो कह रहा है एसिटिलीन कार्बन कार्बन परमाणु के बीच में तीन बंध, तीन बंध अणु बनने में sp हाइब्रिडीकरण के दो कार्बन परमाणु संयुक्त होते हैं। कार्बन परमाणु कितने लगेंगे इसमें? दो, जिनका संकरण कैसा होगा? sp होगा, ठीक है। प्रत्येक sp हाइब्रिडीकृत कार्बन परमाणु का एक sp ऑर्बिटल दूसरे कार्बन परमाणु के sp ऑर्बिटल के साथ में अतिव्यापन करके सह सहबंध बनाता है। यानी कि एक कार्बन का जो sp ऑर्बिटल होगा वो दूसरे कार्बन के sp ऑर्बिटल के साथ में क्या कर जाएगा? अतिव्यापन कर जाएगा और क्या बन जाएगा यहाँ पर? सहबंध बन जाएगा, जिसे हम क्या कहते हैं? सिग्मा बंध के नाम से जानते हैं। कह रहा है दोनों sp कार्बन परमाणुओं के दोनों असंकरित पी ऑर्बिटल, अब देखो दो असंकरित इसमें पी ऑर्बिटल रहेगा, ये पार्श्वीय अतिव्यापन क्या कर जाएंगे भाई, ये दोनों कार्बन में दो दो असंकरित होंगे, ये क्या कर जाएंगे? पार्श्वीय अतिव्यापन कर जाएंगे, यानी कि साइड वाइज ओवरलैप कर जाएंगे। इससे क्या होगा? दो पाई बंध बन जाएंगे, ठीक है। और कह रहा है प्रत्येक कार्बन परमाणु का एक शेष एक sp, जो sp बचेगा ऑर्बिटल, वो क्या करेगा? हाइड्रोजन परमाणु के साथ में, हाइड्रोजन परमाणु के एस ऑर्बिटल के साथ में मिलकर अतिव्यापन करके एक सिग्मा बंध का निर्माण कर देगा। तो हम इसकी राम कहानी जानते हैं। देखो क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि जो हमारे कार्बन परमाणु होते हैं, इसमें कितने कार्बन परमाणु होते हैं? दो कार्बन परमाणु होंगे, ठीक है। तो दोनों का अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा? वन एस टू और ये आपका टू एस टू और ये आपका टू पी कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा, ठीक। इसका भी one S two, two S two और ये आपका कितना हो जाएगा? टू पी टू हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसमें देखो एक दो, पी में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। और एक इलेक्ट्रॉन कहाँ से पहुँच गया आपका? एस से निकलकर कहाँ पहुँच गया? पी में पहुँच गया। कहाँ पहुँच गया? पी में पहुँच गया एस से निकलकर। अब देखो जब एस से निकलकर पी में पहुंच जाएगा तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं तीन ऑर्बिटल होते हैं हमारे पास, पी एक्स, पी वाई और पी जेड। इन तीनों में से देखो बॉन्ड बनाने में कौन भाग ले रहा है, यहाँ पर बॉन्ड बनाने में आपका जो भाग ले रहा है वो मान लो हमने कौन सा ले रहा है, हमारा पी एक्स भाग ले रहा है। कौन सा? पी एक्स अगर हमारा बॉन्ड बनाने में भाग ले रहा है तो जो दो बकाया बचे हुए हैं हमारे पास पी वाई और पी जेड, वो कैसे रहेंगे? खाली रहेंगे, ठीक है। पी वाई और पी जेड आपके कैसे रहेंगे? खाली रहेंगे, ठीक है। यहाँ पर ये कंसेप्ट है कि जो हमारा कार्बन है वो कैसा हो, उसका संकरण sp होना चाहिए। ऐसा कार्बन हमने लिया तो sp कब होगा? sp तभी होगा जबकि इसके दो पी ऑर्बिटल खाली रहेंगे। क्या? दो पी ऑर्बिटल खाली रहेंगे, यानी कि पहले ही ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। पहले ही ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन होगा जो कहाँ से आएगा? एस वाले से आएगा, इसमें कोई भी नहीं होगा, यानी कि टू एस, जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? टू एस टू होगा। तो टू एस टू में से देखो एस में दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे, उसके बाद आगे भी जो हमारे ऑर्बिटल होते हैं उनको हम बना लेते हैं, ठीक है। अब ये उत्तेजित अवस्था में कहाँ पहुंच जाएगा? पी में पहुंच जाएगा। तो दो हमें मिल जाएंगे, एक दो, इसको कहेंगे sp, यानी कि इसमें एक एस का भी है और एक इसका है पी का ऑर्बिटल है, ठीक है। तो अब बकाया जो दो ये दो ऑर्बिटल जो बचे हुए हैं आपके पास, दो ऑर्बिटल बचे हुए, देखो ये ये दो बच गए, पी वाई और पी जेड, ये बचे हुए, ये आपस में ओवरलैप कर जाएंगे साइड वाइज। ये देखो कार्बन परमाणु आपको दिखाई दे रहा है, ये आपका पी जेड हो गया जो बंध बनाने में भाग नहीं ले रहा, ये आपका पी जेड, और ये आपका कौन सा हो गया, ये हो गया आपका पी वाई, क्या हो गया पी वाई, और ये आपका कौन सा है पी एक्स, और ये दूसरा कार्बन है, इसका ये पी एक्स इस कार्बन के पी एक्स के साथ में क्या कर गया, ओवरलैप कर गया, यहाँ पर क्या बन गया S P S P sigma bond, क्या बन गया सिग्मा बॉन्ड। ये इसका पी एस पी और ये दूसरे परमाणु के हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल के साथ में अतिव्यापन कर गया, ये क्या एस पी और ये क्या एस, तो यहाँ पर भी क्या बन जाएगा आपका सिग्मा बॉन्ड बन जाएगा। ठीक ऐसे ही यहाँ पर ये क्या है एस पी वाला ऑर्बिटल है, ये एस है हाइड्रोजन का, तो यहाँ पर भी क्या बन जाएगा सिग्मा बॉन्ड बन जाएगा। अब देखो बात करते हैं अगर ये जो दो ऑर्बिटल खाली पड़े हैं किसके, कार्बन परमाणु के, कार्बन परमाणु परमाणु के जो पी जेड और पी वाई, ये जो ऑर्बिटल खाली पड़े हुए हैं ये वाले, ये ये क्या करेंगे दूसरे कार्बन परमाणु के इन्हीं सेम ऑर्बिटल के साथ में क्या करेंगे ओवरलैप कर जाएंगे साइड वाइज, ठीक है, यानी कि साइड वाइज ओवरलैप कर जाएंगे। और साइड वाइज ओवरलैप क्या होता है, इस तरह से ये परमाणु बने हुए हैं हमारे ऑर्बिटल, तो ये कुछ इस इसको इस तरह से फांस लेगा और ये इसको कुछ इस तरह से, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे और यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये पाई बॉन्ड बन जाएगा, क्या बन जाएगा पाई बॉन्ड। ऐसे ही ये दो आपको दिखाई दे रहे हैं, एक ये वाला है पी जेड पी जेड के साथ में और ओवरलैप करेगा और पी वाई पी वाई के साथ में ओवरलैप करेगा, ठीक है, पी जेड पी जेड के साथ में और पी वाई पी वाई के साथ में आपका यहाँ पर ओवरलैप कर जाएगा, ठीक है, दूसरा इसके साथ में, ठीक। ऐसे नीचे ये जो ये है हमारा पी वाई, तो ये पी वाई इस वाले पी वाई के साथ में ओवरलैप कर जाएगा और ये जो पी जेड हमारा, ये पी जेड इस वाले पी जेड के साथ में ओवरलैप कर जाएगा, ठीक है। तो एक पाई बॉन्ड यहाँ बन जाएगा, आधा आधा एक यहाँ बन जाएगा और आधा आधा एक यहाँ बन जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि इसमें आपके टू पाई बॉन्ड बनेंगे, कितने बनेंगे, दो पाई बॉन्ड बनेंगे, ठीक है, कार्बन कार्बन के बीच में। तो दो पाई बॉन्ड कब होते हैं, जब कार्बन कार्बन के बीच में तीन बॉन्ड पाए जाते हैं, तो हम यहाँ दो पाई और एक सिग्मा लिखते हैं, ठीक है, क्या लिखते हैं, दो पाई एक सिग्मा, और ये भी आपका सिग्मा बॉन्ड होता है, ठीक। तो ये हो गया आपका एसिटिलीन का फॉर्मेशन, इसमें संकरण sp हमने पढ़ा था। कह रहा है इस प्रकार एसिटिलीन अणु में दोनों कार्बन परमाणुओं के बीच में एक सिग्मा तथा दो पाई बंध बनते हैं, एक सिग्मा बंध बन रहा है और दो कितने बन रहे हैं हमारे पाई बंध बन रहे हैं। और कह रहे हैं प्रत्येक कार्बन परमाणु पर एक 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 कार्बन और हाइड्रोजन सिग्मा बंध भी होता है। जो कार्बन का लास्ट टू sp ऑर्बिटल है वो हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल के साथ में अतिव्यापन करके यहाँ पर क्या बना रहा है, सिग्मा बॉन्ड का निर्माण कर रहा है, ठीक है। तो एक कार्बन और हाइड्रोजन सिग्मा बंध भी होता है। एसिटिलीन अणु में कुल मिलाकर तीन सिग्मा बंध तथा तथा दो पाई बंध होते हैं। यद्यपि एसिटिलीन में कार्बन परमाणु त्रिबंध तीन समान रेखाओं से प्रदर्शित करते हैं, तो कार्बन परमाणु को हम तीन समान रेखाओं से क्या करेंगे, प्रदर्शित करेंगे, जैसे त्रिबंध कहते हैं हम, कह रहे हैं परंतु एक मध्य वाली रेखा।
जो बीच वाली एक रेखा होती है उसको हम क्या कहते हैं, सिग्मा कहते हैं। ये बीच वाली जो रेखा आपको दिखाई दे रही है सिग्मा कहते हैं। और दो शेष रेखाएं जो होती हैं ऊपर नीचे, ये हमारी क्या प्रदर्शित करती हैं, पाई बॉन्ड को प्रदर्शित करती हैं, ठीक है। तो ये हो गई आपकी थ्योरी। ये थोड़ा सा इसमें रह गया, रह कुछ नहीं गया, जो ऊपर हमने पढ़ा था बस वही आपको इतना, ये ये आपको उतना ही दे रखा। ये आपका कार्बन परमाणु हो गया, ये दूसरा कार्बन परमाणु हो गया। तो इसका जो sp sp होगा, ये sp और इस वाले कार्बन परमाणु का ये sp आपस में क्या करेगा, ओवरलैप करेगा, यहाँ पर क्या बना लेगा, सिग्मा बॉन्ड बना लेगा। और ये कार्बन का दूसरा sp और ये हाइड्रोजन का s ऑर्बिटल आपस में अतिव्यापन करके सिग्मा बॉन्ड बना लेगा। ठीक इसी तरह से ये कार्बन का एक sp ऑर्बिटल और ये हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल के साथ में क्या बनाएगा, मिलकर सिग्मा बॉन्ड बना लेगा। अब ये दो, एक बंद जो ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, एक नीचे दिखाई दे रहा है, ये जो पी ऑर्बिटल था उसके दो लोब खाली बचे हुए थे, कौन कौन से, टू पी जेड और आपका बचा हुआ था टू पी वाई। ये दोनों कार्बन परमाणु के पास खाली पड़े हुए थे, टू पी जेड और टू पी वाई। तो ये आपस में साइड वाइज ओवरलैप कर गए, क्या कर गए, साइड वाइज ओवरलैप कर गए, और यहाँ पर क्या बन गया, दो पाई बॉन्ड बन गए। ठीक, कह रहा है एसिटिलीन रेखीय अणु है, कैसा है, रेखीय, लीनियर है, ये आपको दिखाई दे रहा है बिल्कुल लीनियर है। तो बॉन्ड एंगल कितना हो जाएगा, carbon oh sorry hydrogen carbon carbon बंध कितना होगा, 180 डिग्री, यानी कि हाइड्रोजन कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड कितना होगा, 180 डिग्री का होगा। कह रहा है हाइड्रोजन और कार्बन का बंध बंध लंबाई कितनी होगी, यानी कि ये जो हाइड्रोजन और कार्बन आपको दिखाई दे रहा है, ये कितनी, इनकी ये जो बंध बना हुआ है इसकी लंबाई कितनी होगी, 1.06 एंगस्ट्राम। और कार्बन कार्बन बंध लंबाई यानी कि यहाँ से यहाँ तक की बॉन्ड लेंथ कितनी हो जाएगी, 1.20 एंगस्ट्राम हो जाएगी। तो ये तो हो गया आपका आज का हमारा Hybridization, Hybridization जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि Hybridization कैसे निकालते हैं कार्बन परमाणु पर, अगर कार्बन कार्बन पे जो उसकी वैलेंसी है वो सभी चार बॉन्ड बना रहे हैं, यानी कि चार आपके पास सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं, ठीक है, चार सिग्मा बॉन्ड बन रहे हैं, तो आपका क्या हो जाएगा, sp2 हो जाएगा, क्या हो जाएगा, sp2। और कार्बन अगर एक सिग्मा और एक दो तीन चार, अगर ये कार्बन तीन सिग्मा बॉन्ड बना रहा है, कितने सिग्मा बॉन्ड बना रहा है, तीन, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि sp हो जाएगी, ठीक, sp2 हो जाएगी। और वहीं कार्बन अगर दो सिग्मा बॉन्ड बना रहा है तो इसमें एक सिग्मा बॉन्ड होता है, इसमें एक सिग्मा बॉन्ड, तो कार्बन अगर दो सिग्मा बॉन्ड बना रहा है तो हम कह सकते हैं कि वहाँ पर क्या हो जाता है, sp हो जाता है। या आप यूँ लिख सकते हैं कि जो हमारा सूत्र होता है उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन पेयर, यानी कि इलेक्ट्रॉन पेयर उस परमाणु पे जिसका हम Hybridization निकालते हैं, संकरण निकालते हैं, तो उसका हम इलेक्ट्रॉन पेयर देखते हैं कि उस पर कितने इलेक्ट्रॉन पेयर लगे हुए हैं। तो इलेक्ट्रॉन पेयर हम कैसे निकालते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर होता, इलेक्ट्रॉन पेयर बराबर होता है हमारा bond pair plus lone pair, Bond pair plus lone pair, ये आपको याद रखना। बॉन्ड पेयर मतलब कितने बंध हैं, बंध कितने हैं उस परमाणु से लगे हुए। लोन पेयर मतलब उस पर एकाकी इलेक्ट्रॉन कितने हैं, यानी कि लोन पेयर कितने लगे हुए हैं उस पर, ऐसे कितने इलेक्ट्रॉन हैं जो बंध बनाने में भाग नहीं ले रहे हैं, उसे कहते हैं हम लोन पेयर। तो ये ईपी की अगर इस पे चलो देखते हैं हम कार्बन उस पे क्या नाम सी एच फोर पे हम देख लेते हैं, सी एच फोर। तो सी एच फोर की अगर हम बात करें तो ये चार हाइड्रोजन से लगा रहता है, तो इलेक्ट्रॉन पेयर अगर हम इसके निकालेंगे तो कितने आ जाएंगे, एक एक पेयर, दो पेयर, तीन पेयर, चार इलेक्ट्रॉन पेयर आपका कितना बन जाएगा। यहाँ पर बॉन्ड पेयर देखो कितने बंद बना रहे हैं, एक दो तीन चार, चार बंद लिख लो, प्लस लोन पेयर, इस पर कोई ऐसा इलेक्ट्रॉन युग्म नहीं है जो भाग ना लेता हो बंद बनाने में, तो जीरो। तो ई पी बराबर कितना आ गया चार, और जहाँ चार होता है वहाँ क्या एक एस का होता है और तीन पी के ऑर्बिटल होते हैं। तो इस तरह से आप किसी भी परमाणु की, कार्बन हाइड्रोजन परमाणु की, हाइड्रोकार्बन परमाणु की संकरण इस तरह इस वाले फार्मूले से आप निकाल सकते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर बराबर बी पी प्लस एल पी। और जो परमाणु होते हैं जिन पे चार्ज होता है या जिन पे लोन पेयर होता है, ठीक है, या इन पे प्लस का चार्ज होता है, तो ये जो प्लस माइनस प्लस का चार्ज और ये जो लोन पेयर होते हैं इनको हम गिन लेते हैं, ठीक है, इनको आप लोन पेयर में काउंट कर ले कर सकते हैं और कर सकते नहीं करते हैं, ठीक है। और ये जो पॉजिटिव का चार्ज होता है इसको हम इलेक्ट्रॉन पेयर में काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये वाला सूत्र से आप किसी भी हाइड्रोकार्बन का जो है Hybridization यानी कि संकरण कैलकुलेट कर पाओगे अच्छे से, ठीक है। चलिए मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ और कहना चाहूँगा अगर आप हमारे इस चैनल पे नए नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप अपनी तैयारी को अच्छे ढंग से करते रहें, ठीक है। और साथ ही साथ आप हमारे इस वीडियो को लाइक भी कर दें अगर वीडियो अच्छा लगे तो, ठीक है। और इसका अगर आप पीडीएफ फॉर्म चाहिए, अगर इसका आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ फॉर्म पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रख सकते हैं, ठीक है। I hope कि आपको सभी को अच्छे से समझ में आया होगा और अच्छा पढ़ने के लिए बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को कर दीजिए लाइक। चलिए मिलते हैं अगले।